नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। दोस्तों आज कुछ डिस्ट्रिक्ट में जो है भत्ता है जो और सैलरी अपलोड हुए हैं और एक डिस्ट्रिक्ट में जो भत्ता है वो क्रेडिट हुआ है, अकाउंट में आया है काफ़ी लंबे समय के बाद। आइए देख लेते हैं किस डिस्ट्रिक्ट की बात हम कर रहे हैं। सबसे पहले ये है यमुनानगर। यमुनानगर में दोस्तों लगभग आज तीसरा या चौथा दिन है जब रुपए आ रहे हैं प्लस टू वालों के। एक महीने का ही डाला जा रहा है। पिछली बार ये आया था तेरह तारीख को भी आया था और उसके बाद सोलह तारीख को, अठारह तारीख को, इस तरह से लगातार आ रहे हैं, लेकिन बहुत कम बच्चों के आ रहे हैं। लगातार मैं कंफर्म करने की कोशिश कर रहा हूं बच्चों से, आए हैं नहीं आए, कुछ कह रहे हैं आए हैं, कुछ कह रहे हैं नहीं आए हैं। लेकिन आज जब तीसरे चौथा दिन हो गया है तो जब ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों ने ये कहा कि हमारे रुपये आए हैं तो तब मैंने जाकर इस पर वीडियो बनाई है, जब तक ये चीज़ें कन्फर्म नहीं होती हैं। एक ये देख लेंगे यहाँ पर, ये है डिस्ट्रिक्ट हिसार में छः हज़ार रुपये ग्यारह तारीख को अपलोड हो चुके हैं। इस महीने ज़्यादातर जो काम है वो अपलोड का ही चल रहा है। सैलरी बहुत कम डिस्ट्रिक्ट में अब तक आई है, दो तीन डिस्ट्रिक्ट में ही आई है। आज की डेट में आप देख सकते हो छः हज़ार रुपये अठारह अगस्त को ये अपलोड हुए हैं। यहाँ पर भी देख सकते हो अठारह तारीख को छः हज़ार रुपये जो अपलोड हुए हैं, ठीक है, आज की ही डेट में। और यहाँ पर देख सकते हो ग्यारह तारीख को, यानी कि ग्यारह अगस्त को इसी महीने की पंद्रह सौ रुपये अपलोड हुए हैं। यानी कि जिस तरह से पिछले महीने में लाइन लगी हुई थी मोस्टली डिस्ट्रिक्ट में, ज़्यादा नहीं तो अठारह से बीस डिस्ट्रिक्ट में जो पैसे आए थे पिछले महीने, लेकिन इस महीने इस तरह से नहीं है कुछ भी। इस महीने सिर्फ दो या तीन डिस्ट्रिक्ट के अब तक रुपये आए हैं और वो भी बहुत कम कम बच्चों के आ रहे हैं। अब यमुनानगर के प्लस टू क्लास के तो बहुत महीनों के रुके हुए हैं, लेकिन अभी भी एक महीने का ही डाला जा रहा है, वो भी थोड़ा थोड़ा करके, कभी सौ बच्चों का, दो सौ बच्चों का, इस तरह से डेली डाला जा रहा है। हम उम्मीद करेंगे कि जल्दी से अब बाकी जो पिछला है वो भी क्लियर हो जाए, ठीक है। और अपने एम्प्लॉयमेंट ऑफिस में दोस्तों लगातार दबाव बना के रखा करो, ऑफिस वालों पर कॉल किया करो, जाया करो वहाँ पर, ताकि उनको भी पता चले कि हाँ हमने कितने दिन से चीज़ें क्लियर नहीं की हैं। अगर वहाँ पर नहीं जाते, मोस्टली बच्चे सिर्फ सोशल मीडिया पर कमेंट करके रह जाते हैं। ये तो आपस में इंक्वायरी करना अच्छी बात होती है, लेकिन अपने ऑफिस में भी लगातार संपर्क करके रखा करो दोस्तों, ठीक है। तो पिछले महीने ज़्यादातर का क्लियर हो चुका था, इस महीने है जो लगातार अपलोड होने लग रहे हैं। देखिए एक दो महीने का पेंडिंग रहना तो कोई बड़ी बात नहीं है, मैं आपको सच बताऊं तो एक दो महीने तो बहुत नॉर्मल होता है, लेकिन अगर दो तीन महीने, तीन महीने से ज़्यादा अगर होने लग जाए तब आपको ये देखना होता है कि भाई हाँ अब पैसे आने चाहिए, ठीक है। वरना एक महीने का भी अगर हर महीने आपका क्लियर हो रहा है तो इससे बेटर तो कुछ है ही नहीं, वरना बच्चों के कई कई महीनों के पेंडिंग रहते हैं। तो ये दो अच्छी खबरें थी, ठीक है। लगातार अपलोड हो रहे हैं, छः हज़ार रुपये भी, पंद्रह सौ रुपये भी और नौ सौ रुपये क्रेडिट हुए हैं यमुनानगर वालों के। बाकी बच्चे जिनका नहीं आया है वो भी इंतज़ार करें, इस सप्ताह में मोस्टली तक, मोस्टली बच्चों के क्लियर एक महीने का तो जो आ रहा है फिलहाल वो हो ही जाएगा। बाकी अपने एम्प्लॉयमेंट ऑफिस में लगातार संपर्क रखें, मैंने आपको बता दिया है, ताकि दबाव लगातार बने रहे, ठीक है। तो ये बड़ी खबरें थी। अगर आप भी चाहते हैं saksham yojana से रिलेटेड सभी अपडेट आपको समय पर मिलती रहे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you very much.